हमारा चैप्टर का नाम है, अभी मैं कमेंट देख लूंगा आप सभी का, तो चैप्टर का नाम है हमारा फिक्स इनकम ऑन security, ठीक है ना। चैप्टर का नाम क्या है सर? Fix income. अब आप ध्यान दीजिए, fix income, fix income on security. Sir fix income on security, सबसे पहले फिक्स इनकम पता है कब होता है? एक ही कंडीशन में फिक्स इनकम हो सकता है, that is आपको एक इंटरेस्ट मिले, आपको एक इंटरेस्ट मिले, ठीक है ना। सर फिक्स इनकम कब होगा? जब आपको मैंने बोला कि आपको दस परसेंट का हर महीने ब्याज ले लेना, तो ये क्या माना जाएगा आपका? फिक्स इनकम में माना जाएगा। तो सर इंटरेस्ट हमारा सिर्फ और सिर्फ जो दिया जाता है वो किसके ऊपर दिया जाता है? That is debenture के ऊपर। आप सभी ने देखा होगा टेन परसेंट डिबेंचर, लाइक इस तरीके से देखा होगा, याद होगा। तो टेन परसेंट डिबेंचर का मतलब आपका, अगर मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं कि आपने एक लाख रुपए अगर डिबेंचर में इन्वेस्ट किए हैं और डिबेंचर का टेन परसेंट डिबेंचर कहता है, तो मुझे आपको, मैं आपसे जवाब सुनना चाहता हूं कि एवरी ईयर, एवरी ईयर आप मुझे इंटरेस्ट का अमाउंट बता दीजिए, इंटरेस्ट का अमाउंट बता दीजिए, क्या इंटरेस्ट का अमाउंट होगा। फटाफट कमेंट में जवाब देते जाइएगा, चैप्टर जल्दी जल्दी आगे बढ़ता जाएगा। हाँ दीक्षा, नाइन और थ्री पूरा कंप्लीट हो गया है, डाली है ना अभी बस, बिल्कुल। तो यश का जवाब आ गया, कोमल का जवाब आ गया, सभी का जवाब आ गया। सर इसके ऊपर आपको जो एक इनकम मिलेगा दस हजार ईयर, एवरी ईयर, फर्स्ट ईयर में। अगर मैं पूछूं कि बताओ फिफ्थ ईयर के अंदर इस पे क्या इंटरेस्ट मिलेगा, बताइए फिफ्थ ईयर में आपको क्या इंटरेस्ट मिलेगा इस पे, फिफ्थ ईयर में क्या इनकम है, आ, इंटरेस्ट मिलेगा। आजिम का कहना है सर फिफ्थ ईयर में भी आपका जो इंटरेस्ट होगा that is आपका टेन के होगा। यानी वेरी वेरी सिंपल, आप सभी स्टूडेंट कहना चाहते हैं कि जो इंटरेस्ट होगा वो दस हजार ही होगा, ठीक है। तो इसका मतलब हर साल जब दस हजार इनकम है तो इसी को तो क्या बोलेंगे, फिक्स इनकम। अब सर एक क्वेश्चन रेज होता है, एक शब्द होता है हमारा डिबेंचर और एक शब्द होता है बॉन्ड। ये दो ऐसे वर्ड हैं जिसमें बच्चा बहुत परेशान रहता है। अब मैं बताऊं तो यहां पे मैं लगा दिया मैंने और, तो इसका मतलब डिबेंचर और बॉन्ड का मतलब बिल्कुल सेम होता है।
ज्यादातर ऐसा वर्ड अलग अलग फिर क्यों है सर? डिबेंचर ज्यादा से ज्यादा जो हमारी कंपनीज है, जैसे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी या लिमिटेड कंपनीज है, प्राइवेट सेक्टर जिसके अंदर गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं होता, वो अपने साथ जब कर्जा लेते हैं मार्केट से और इसके आगे एक रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा देते हैं, उसको डिबेंचर कहा जाता है। और सरकारी कंपनी जितनी भी होती है वो क्या इशू करती है, डिबेंचर का ही थोड़ा सा एक नया मॉडर्न नाम समझ लो रख लेती है, उसको क्या बोल देती है, बॉन्ड बोल देती है। अभी आपने सुना होगा कि कुछ पॉलिटिशियन के कह रहे थे कि इलेक्ट्रोलर आपका बॉन्ड था एसबीआई के पास जो कि सुप्रीम कोर्ट ने रिलीज किया, आपने न्यूज में सुना भी होगा। तो जो जैसे एसबीआई हो गया, जैसे पंजाब नेशनल बैंक हो गया, या कोई भी जैसे पोस्ट ऑफिस हो गए, तो ये सभी जब कभी भी आपसे पैसा लेती है और बदले में आपको एक फिक्स इंटरेस्ट का प्रॉमिस करती है, तो वो क्या देती है आपको, वो अपने उसको डिबेंचर ना बोल के क्या बोलेगी सर, उसको बोलेगी बॉन्ड। और प्राइवेट कंपनी वगैरह जो है, जो कि हंड्रेड परसेंट ऑनरशिप पब्लिक का जिसमें है, उसको क्या बोलेंगे, वो डिबेंचर बोलेंगे। तो सबसे पहले तो हमारा डिबेंचर और बॉन्ड का डिफरेंस पता होना चाहिए। तो डिबेंचर और बॉन्ड में ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है, अभी हुई है जस्ट। अब दूसरी बात, आपने देखा होगा इस तरीके से लिखा होता है टेन परसेंट डिबेंचर। तो ये बताओ टेन परसेंट क्या होता है? जनरली इसको हम बोलते हैं इंटरेस्ट, इंटरेस्ट रेट। और इस चैप्टर के अंदर जो हम पढ़ रहे हैं एफओआई fundamental of investment में, हम इसको क्या कहेंगे सर, इसको हम कहेंगे सर, इसको कहेंगे कूपन रेट, कूपन रेट। इसको हम थोड़ा सा एडवांस नाम दे देंगे, दैट इज कूपन रेट। तो सर कूपन रेट क्या है सर? इंटरेस्ट रेट को ही क्या बोलते हैं हम, कूपन रेट बोलते हैं। Very very simple sir, interest rate को ही क्या बोलते हैं हम, कूपन रेट बोलते हैं। तो कूपन रेट भी हो गया सर, समझ में आ गया। सर डिबेंचर की अगर बात करें, यानी हमारे जो हम अगर बात करते हैं फिक्स इनकम, फिक्स इनकम के अंदर अगर मैं बात कर रहा हूं फिक्स इनकम का, तो ये आपको मिलेगा डिबेंचर पे। बॉन्ड भी यही बात है, इसलिए मैं एक शब्द बस एक ही पकड़ लेता हूं, डिबेंचर। अब सर आपको फिक्स इनकम दो तरीके से मिल सकती है। एक तो मैंने बोला कि दस परसेंट डिबेंचर, ठीक है, तो इसका मतलब अगर आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं तो आपको सर ब्याज मिलेगा दस हजार रुपए, ये आपकी फिक्स्ड है। और एक मैंने बोला कि डिबेंचर, और मैंने बोला कि आपको डिबेंचर आज मैं 95 में दूंगा, यानी अगर आपने पिचानवे हजार रुपए मुझे दिए हैं तो मैं आपको रिटर्न कितना कर दूंगा सर, एक लाख रुपए रिटर्न करूंगा। ये आज के आज तय हो गया। तो इसमें तो आप मुझे फिक्स इनकम कैलकुलेट करके बता रहे हो, इसमें बता सकते हो क्या फिक्स इनकम क्या होगी मेरी एक साल के बाद? क्या इस वाले पॉइंट में बता सकते हो फिक्स इनकम क्या होगा एक साल बाद, क्या होगा हमारा फिक्स इनकम, क्या बता सकते हो? जल्दी जल्दी बताओ मुझे कि एक साल बाद हमारा फिक्स इनकम क्या होगा इसमें, बताइए फटाफट से। इस वाले में, इस वाले में तो बता दिया सर एक लाख दस परसेंट दस हजार, इस वाले में बताओ कि फिक्स इनकम क्या होगा। अब बच्चे कह रहे होंगे सर वॉइस लैग हो रही है, मैंने रिकॉर्डिंग तो ऑन कर दी। पांच हजार, नीतीश का कहना है पांच हजार। कितने बच्चों को लग रहा है कि वॉइस लैग हो रही है? फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड। दिया का कहना है सर दस हजार। क्लियर है, ओके। तो सर यहां पे कितनी फिक्स इनकम होगी? दैट इज आपकी यहां पे फिक्स इनकम होगी, काफी बच्चों ने सही जवाब दिया, दैट इज फाइव थाउजेंड। यानी सर इसके आगे परसेंटेज नहीं है, तो कुछ डिबेंचर ऐसे भी होते हैं जिसके आगे परसेंटेज नहीं होता, इसको हम बोलते हैं जीरो कूपन रेट। ऐसा डिबेंचर जिसके ऊपर कोई भी इंटरेस्ट रेट नहीं होगा उसको जीरो कूपन रेट बोलेंगे, और ये जनरली हमारा सस्ते में दिया जाता है और फेस वैल्यू पे वापस लिया जाता है। इसको हम डीप डिस्काउंट बॉन्ड भी कह देते हैं, डीप डिस्काउंट बॉन्ड भी कह देते हैं। तो सिंपल सी बात है, मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा बताओ डीप डिस्काउंट बॉन्ड का इंटरेस्ट रेट कितना होता है मैक्सिमम, तो जवाब है सर डीप डिस्काउंट बॉन्ड पे तो इंटरेस्ट रेट ही नहीं होता, वो डिबेंचर आपको सस्ते में दे दिया जाता है और आपको बदले में आपको फेस वैल्यू आपके पैसे रिटर्न किए जाते हैं, और जो बीच का डिफरेंस होता है उसी को हम अपनी इनकम मान लेते हैं, उसी को हम अपना इंटरेस्ट मान लेते हैं, जो मन करे वो मानिए, लेकिन वही आपका फायदा है जो कि एक फिक्स इनकम हो जाएगा। सर समझ नहीं आया, रिपीट कर दो। ओके ठीक है, मैं क्या बोल रहा था एक बार फिर मैं दोबारा रिपीट करता हूं, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर समझ नहीं आया। मैं क्या सिखा रहा हूं सर? मैं सिखा रहा हूं सर एक फिक्स इनकम क्या होता है, बस इस बात को जानना चाहता हूं फिक्स इनकम क्या होता है। मैं सिखा रहा हूं फिक्स इनकम क्या होता है। सर फिक्स इनकम हो सकता है जैसे कि मैंने पहला एग्जांपल लिया कि मेरे पास टेन परसेंट डिबेंचर है और इसकी मैंने इस टेन परसेंट डिबेंचर में मैंने एक इन्वेस्टमेंट डाला।
और that is investment डाला मैंने एक लाख रुपए का। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं हर साल का मेरा फिक्स इनकम क्या होगा। तो आप बोलेगे सर फिक्स इनकम का मतलब, मैंने बोला हाँ भाई इंटरेस्ट बता दो, फिक्स इंटरेस्ट बता दो, फिक्स इनकम बता दो। तो आपने बोला सर हर साल की आपकी कमाई होगी दस हजार, तो इसलिए इसको फिक्स इनकम। अच्छा सर यानी फिक्स इनकम का मतलब इंटरेस्ट ही होता है। जी हाँ, फिक्स इनकम का मतलब हमारा इंटरेस्ट ही होता है। अब अगले पॉइंट पे आ जाते हैं। मैंने बोला कि हमारे पास डिबेंचर है, इसके अंदर आपके पैसे जो रिटर्न होंगे ना, इस केस के अंदर जो आपके पैसे रिटर्न होंगे, मैं एग्जांपल लेके चल रहा हूं कि आपका अमाउंट जो रिटर्न होगा, एक मैं एग्जांपल, आपके एक लाख रुपए वापसी किए जाएंगे जब आप अपने पैसे लेना चाहोगे। लेकिन मैंने यहाँ पे डिबेंचर इन्वेस्टमेंट किया, सिर्फ पचानवे हजार इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन यहाँ पे इंटरेस्ट रेट तो नहीं है, लेकिन मैंने रिटर्न करने का वचन दिया है, मैंने रिटर्न आपको एक लाख करना है। तो सर यहाँ पे आपका इनकम की बात करें तो सर यहाँ पे फिक्स इनकम क्या माना जाएगा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस, that is आपका फिक्स इनकम हो गया पांच हजार। और इस पांच हजार को भी हम एज अ इंटरेस्ट ही ट्रीट करते हैं, एज अ इंटरेस्ट ही ट्रीट करते हैं। चैप्टर मैंने Bond Valuation रख दिया है क्योंकि फिक्स इनकम है, वैसे आपकी किताब में इसका fix income income fix security से गिवन है। तो यहाँ पे पांच हजार रुपए का जो प्रॉफिट है उसको बोला। तो सबसे पहले हर एक बच्चे को एक पॉइंट क्लियर होना चाहिए कि sir what is the fix income. Sir fix income क्या है, हर एक स्टूडेंट को क्लियर है कि फिक्स इनकम एक तो इंटरेस्ट से कैलकुलेट हो सकता है, दूसरा हो सकता है हमें सस्ते में सामान मिल जाए और बाद में कंपनी हमसे महंगे में ले ले, यानी डीप डिस्काउंट बॉन्ड। इसको क्या बोलते हैं सर, इसको हम बोलते हैं डीप डिस्काउंट बॉन्ड, या फिर इसको क्या बोलेंगे सर, जीरो कूपन रेट। यानी सर इसमें आपको ब्याज नहीं मिलता, इसके बीच का जो डिफरेंस है उसी को आप ब्याज समझ लीजिए। यहां तक हर बच्चे को क्लियर है? एक बच्चा कह रहा था सर क्लियर नहीं हुआ, यहां तक क्लियर है? क्लियर है। तो अब हमें इसके अंदर क्या-क्या टॉपिक पढ़ना है फिक्स इनकम के security में, तो बस तीन टॉपिक ही है इसके अंदर पढ़ने वाला, जो सिंपल सिंपल, और कुछ टॉपिक तो ऐसे हैं अगर आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट पहले पढ़ा हो तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के जैसा ही कुछ टॉपिक है हमारे। सर तीन टॉपिक कौन-कौन से हैं? एक how to calculate intrinsic value. Sir intrinsic value क्या होता है सर? यानी सर पी जीरो निकालना सीखेंगे। पी जीरो का मतलब क्या होता है सर? आज की कीमत, आज की कीमत, आज की वैल्यू।
ठीक है, आज की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है, एक ये सीखेंगे। इसके बाद हम सीखेंगे yield till maturity, yield till maturity जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम बोलेंगे वाई टी एम, और ये हमारा एक्चुअल रिटर्न होता है, क्योंकि हमें फैसला लेना है, एक डिसीजन बनाना है इस चैप्टर के अंदर। और सर क्या डिसीजन बनाना है इस चैप्टर के अंदर कि हमें डिबेंचर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सिर्फ एक पैरामीटर पे हम ये फैसला नहीं ले सकते हैं, या तो हम intrinsic value के हिसाब से फैसला ले सकते हैं, या फिर यील्ड टिल मैच्योरिटी के हिसाब से फैसला ले सकते हैं, या ड्यूरेशन ऑफ बॉन्ड के हिसाब से फैसला ले सकते हैं। तो जैसा सिचुएशन उसके अकॉर्डिंग हमें अपना डिसीजन बनाना पड़ेगा। तो हम इसको अलग-अलग टॉपिक वाइज पढ़ लेंगे, तीन ही टॉपिक है। तो हम पहला टॉपिक पढ़ेंगे कि intrinsic value में कैसे हम अपने बॉन्ड को परचेज करें या नहीं करें, इसका डिसीजन कैसे बनेगा। तो हमारे कितने टॉपिक हो गए सर? तीन टॉपिक हो गए। तो पहला टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं that is intrinsic value of bond कह लो, intrinsic value ऑफ डिबेंचर कह लो। तो पहला हमारा टॉपिक है intrinsic value of bond. Sir first topic हमारा ये है जिसको हम कवर करेंगे, बड़ा छोटा सा चैप्टर है। तो सर इसके अंदर दो पार्ट हो सकते हैं हमारे, एक हो सकता है हमारा विद इंटरेस्ट रेट। सर अभी मैंने आपसे बताया था इंटरेस्ट को एडवांस नाम देंगे, क्या नाम देंगे इंटरेस्ट को, कौन बच्चा बताएगा फटाफट कमेंट में बताओ। इंटरेस्ट को मैंने एक और नाम दिया था, क्या नाम दिया था सर इंटरेस्ट को? इंटरेस्ट को सी ओ कूपन बोला था हमने, ओ सॉरी, क्या नाम देंगे हम, एक या छोड़ो उसको लिख देते हैं ऐसे, कंफ्यूज हो जाएंगे बाद में नोट करते हुए स्टूडेंट। सर रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है? हाँ रिकॉर्डिंग बिल्कुल स्टार्ट कर दी है मैंने, चल रही है रिकॉर्डिंग। और काफी सारे बच्चों का नए वाले एप्लीकेशन में सबसे ज्यादा ना मुझे प्रॉब्लम हुई है, और क्योंकि बच्चों को प्रॉब्लम हुई मुझे प्रॉब्लम हुई है। परसों पुराने वाले पे मतलब कि सारा फीचर्स वही एनरोल कर देंगे, परसों हो जाएगा आपका, पाँच तारीख को शाम तक हो जाएगा आप सभी का। तो मैं भी थोड़ा सा अच्छे से यहाँ पे हैंड रेज भी बच्चे करते हैं तो मैं कई बार नहीं ले पाता, उस टाइम पे कम्युनिकेशन थोड़ा सा ब्रेक हो गया बीच में, इसका ना सारा यही चीज़ टेंशन के मारे ना बहुत चीज़ें मेरी खराब हो गई। चलो एनीवेज अब उसको अच्छा करेंगे। विद इंटरेस्ट रेट, जैसे अभी कह रही थी कोमल, कोमल थी या खुशी थी कि सर क्लास ही नहीं हो रही लाइव, तो थे कुछ रीजंस विद इंटरेस्ट रेट, और एक हो सकता है विदाउट इंटरेस्ट रेट।
एक हो सकता है without interest interest rate. Sir इसको क्या बोलते हैं हम? डीप डिस्काउंट बॉन्ड भी बोलते हैं इसको। यहाँ पे इंटरेस्ट रेट कितने परसेंट होगा? जीरो परसेंट। यहाँ पे कोई ना कोई तो इंटरेस्ट रेट देगा ही देगा, यहाँ पे जीरो नहीं होगा, यहाँ पे एक सर्टेन परसेंटेज होगा। सर इसके बाद भी दो पार्ट याद आ जाएंगे। एक सवाल मैं आपसे पूछूं, क्या एफएम में आपको थोड़ा बहुत कॉस्ट ऑफ कैपिटल याद हो? क्या एफएम के अंदर आपको थोड़ा बहुत कॉस्ट ऑफ कैपिटल या एफएम थोड़ा याद होगा तो उससे थोड़ा मिलता जुलता है, अगर वो थोड़ा याद आएगा तो चैप्टर एकदम फुर्ती में खिंच जाएगा। ये यहां पे होगा हमारा, एक होगा रिडीमेबल, एक होगा इररिडीमेबल। इररिडीमेबल, ये राइटिंग को क्या हो गया, इररिडीमेबल, दो पार्ट हो गए, एक रिडीमेबल, एक हो गया हमारा इररिडीमेबल, ठीक है ना जी सर, बिल्कुल ठीक है। एक रिडीमेबल, एक इररिडीमेबल। अब इसके अंदर सिंपल सा टॉपिक आ जाता है, हम पहले रिडीमेबल वाला देख लेंगे और बाकी इन दोनों में वहां पे बहुत फर्क था एफएम में, यहां ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। चलो हम एक एग्जांपल से देख लेते हैं कि हमें किस टाइप के क्वेश्चंस होंगे और क्या सजेशंस करने होंगे। एक एग्जांपल पहले मैं अपने ले लेता हूं। मान लो मेरा बॉन्ड, मेरे पास एग्जांपल मान लो एट परसेंट बॉन्ड है जिसका फेस वैल्यू है एक हजार रुपए, ठीक है, और इसके बाद ये रिडीम होगा आफ्टर मान लो six year, six year and current market price, market price नौ सौ साठ रुपए है। अब हमें बॉन्ड शुड बाय और नॉट, हमें फैसला बताना है, हमें डिसीजन बताना है कि बॉन्ड को बाय करें या फिर ना करें। बहुत सिंपल सी बात है। ऐसे सिचुएशन में मैं अगर देखूं तो हमारे पास यहां पे देखा जाए, हम आज इसको बाय करें या नहीं करें, तो हमें छह साल तक, अगर मैं बात करूं तो हमें छह साल तक छह साल तक ब्याज मिलेगा, छह साल तक, एक साल में, दो साल में, तीन साल में, चार साल में, पांच साल में, छह साल, छह साल तक हमें ब्याज मिलता रहेगा। कितने ब्याज मिलेंगे सर? आठ परसेंट मिलेंगे। किस पे? हजार पे, यानी एट्टी मिलेगा, एट्टी मिलेगा, एट्टी मिलेगा, एट्टी मिलेगा, एट्टी मिलेगा और एट्टी मिलेगा। और छठे साल में हमारा फेस वैल्यू भी हमें मिल जाएगा, that is जो कि हजार रुपए है। ये सारा पैसा मिल जाएगा। लेकिन हमें आज फैसला लेना है कि हम इसमें इन्वेस्ट करें या ना करें। तो हमें याद होगा आपको, हम डिस्काउंटिंग टेक्निक जो होता है जिसके अंदर हम प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं, तो आपको थोड़ा सा याद करिए आप कौन सा चैप्टर, अगर नहीं भी याद कर रहे हैं तो मैं ऐसे बता देता हूं, जब कभी हमारा इनकम कांस्टेंट होता है उसको हम एन्युटी बोलते हैं। इनकम देखिए कांस्टेंट है हर साल में, इसको बोलते हैं एन्युटी। और अगर हमें उस इनकम का एक वैल्यू निकालना होगा आज की डेट पे, यानी जीरो डे पे अगर मुझे निकालना है, तो हम वहां पे निकालते हैं प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। कौन से वाला? Annuity factor, present value annuity factor. कैसे निकाला जाता है वो भी देखेंगे। अगर हमें सिर्फ एक वैल्यू की आज की वैल्यू निकालना है, ये कब होगा सर? ये एन्युटी के केस में होगा। एक वैल्यू की आज की वैल्यू निकालना है तो वहां पे हम क्या निकालते हैं सर? सिर्फ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। सिर्फ क्या निकालते हैं sir? Present value factor. Sir यहां पे प्रेजेंट वैल्यू को निकालने के लिए आपको इन्फ्लेशन रेट चाहिए, यानी रिक्वायर्ड रेट चाहिए। मैंने कहा रिक्वायर्ड रेट सपोज करो टेन परसेंट है। आइए सर सवाल सॉल्व करते हैं। हालांकि एफएम वाले बच्चे तो समझ गए होंगे कि कैसे करना है, लेकिन जिनको नहीं समझ में आया मैं फटाफट से बता देता हूं कि कैसे निकालना है। सबसे पहले देखिए आप पीवीएफ कैसे निकालेंगे। पीवीएफ कैसे निकालेंगे? पीवीएफ निकालने का तरीका होता है step one divided by one plus में रेट, रिक्वायर्ड रेट, और उसके बाद जितने साल होंगे उतनी बार आपको equal to equal to equal to छह है तो मैं छह बार दबाऊंगा, एक दो तीन चार पांच और छह, छह बार इक्वल टू दबाऊंगा। तो जैसे दस परसेंट है तो one divided by one point one, एक दो तीन चार पांच छह, जो छठे साल का मेरा है that is zero point five six है, सिक्स फोर है। ये तो हमारा छठे साल का हो गया, यानी जो छठे साल का हमने निकाला है इसको पीवीएफ बोलेंगे। अगर हम इस सभी के जितने भी निकाले हैं इन सभी को मैं जोड़ दूं, यानी अगर इन सभी को जोड़ दूं, यानी मैं पहले से बताता जाता हूं, वन देखिए वन डिवाइड बाय वन पॉइंट, अगर दस परसेंट है वन पॉइंट वन पॉइंट में चला जाएगा। पहले साल का क्या आया सर? जीरो पॉइंट जीरो नाइन, मैं रफली लिखता जा रहा हूं। दूसरे साल का क्या आएगा? दूसरे साल का जीरो पॉइंट eight two six. Sir तीसरे साल का क्या आएगा सर? तीसरे साल का zero point seven five one. चौथे साल का क्या आएगा सर? चौथे साल का zero point six eight three. पांचवें साल का क्या आएगा sir? Zero point six two zero, six two zero. ये आ गया हमारा कौन से साल का सर? ये पांचवें साल का आ गया। तो इस तरीके से देखा जाए पांचवें साल का आ गया। हम अगर इन सभी छह के छह सालों को जोड़ दें तो इसको जोड़ने को कहते हैं पीवीएएफ। कैलकुलेटर पे हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ जीटी का सिंबल लगाएंगे तो ये सभी जुड़ जाएगा। दैट इज आ गया 3.79। ये क्या आ गया 3.79। हर बच्चों को क्या पीवीएफ और पीवीएएफ में डिफरेंस समझ में आया? अगर income constant same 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 मिलता रहेगा हर साल तो पीवीएएफ का हेल्प लेंगे, और अगर एक ही इनकम को आज कैलकुलेट करना है तो पीवीएफ का लेंगे। पीवीएएफ कैसे निकालना है और पीवीएफ कैसे निकालना है हर किसी को पता है सर। सर पिछले यूनिट चार एट अप्रैल को सर प्लीज यूनिट फोर पहले करवा दो। देखो मैं सीक्वेंस से चलूंगा अभिषेक। यूनिट फोर में चैप्टर से थे, एक तो इंटरनल था ही, अभी देख लेते हैं, कोई होगा तो वो बोलोगे तो वो कर देंगे। पॉइंट पहले ये बताइए, ये चीजें निकालनी आई, हालांकि पिछली क्लास के अंदर हमने निकालना सीखा हुआ है, फिर भी अगर आपको याद नहीं है तो मैंने आपको याद दिलाया है। अगर जिस बच्चे को ये निकालना नहीं आ रहा तो बता दीजिए फटाफट, तो हम आगे बढ़ेंगे, नहीं तो फिर पहले निकालना सिखाएंगे तभी आगे बढ़ने का फायदा है, क्योंकि मुझे फॉर्मूला बनाना है और फॉर्मूले के साथ साथ मुझे फिर आगे बढ़ना पड़ेगा। क्या ये सभी स्टूडेंट को निकालना आया? अभी बॉन्ड खरीदना है या नहीं खरीदना उसका फैसला तो अभी देखेंगे कि लेना है नहीं लेना। सर एक हजार वैल्यू के नेक्स्ट ईयर होगी पीवीएफ कैलकुलेट करेंगे, राइट? हाँ एक हजार नहीं, नेक्स्ट ईयर नहीं, एक हजार वैल्यू जो हमें पांच सालों के बाद मिलेगा, आज मैंने दे दिए, और जो पांच सालों के बाद मिलेगा उसकी वैल्यू रिड्यूस हो जाती है, तो उसकी वैल्यू आज कितनी होगी उसके लिए पीवीएफ निकालेंगे। हर साल मुझे पैसे मिलते जाएंगे मिलते जाएंगे, उसके लिए हम पीवीएएफ एन्युटी फैक्टर निकालेंगे हम। सर फर्स्ट ईयर का 0.9 है, हाँ बिल्कुल फर्स्ट ईयर का 0. पॉइंट, ओके हाँ मैंने 0.9 लगा दिया, कोई बात नहीं, ये फर्स्ट ईयर का हमारा 0.9 ही है, 0.9 है कैलकुलेटर में, 909 ऐसे सोन चलता गया। बताइए जितने बच्चे लाइव हैं एक बार।
बताइए फटाफट। सर क्लियर है, नेहा ने भी बोल दिया, हर बच्चे को बोलना है सर क्लियर है तभी हम समझेंगे कि आपका क्लियर हो गया। सर मतलब पीवीएफ सिक्स ईयर के बाद कितना मिलेगा वो वैल्यू फाइंड करना है। सिक्स ईयर के बाद कितना मिलेगा, हजार, लेकिन उस हजार की आज क्या वैल्यू है ये फाइंड करना है हमें। सर क्लियर है? सर आंसर, आंसर भी दे दिया यश ने, 4.35 होगा। नहीं मैंने कैलकुलेटर पे कैलकुलेट किया है तो ये आंसर 3.79 तो 100% एक्यूरेट है। एक बार देख लेते हैं, 1 डिवाइडेड बाय 1.1, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, छह साल और जीटी, हाँ 4.35 होगा बिल्कुल। यस ठीक बोल रहे हैं, मेरे से गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई है। तो ये जो टोटल आएगा ना, बस मैं सिखाना चाह रहा था, बस 4.35 होगा। चलो 4.35 होगा, क्लियर है, 4.35 होगा, यहां तक क्लियर है। तो इसका मतलब सर अगर हमें बॉन्ड का आज पता करना है खरीदे या नहीं खरीदे, तो दो बातें हैं, हर साल ब्याज मिलेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो, और आपका फ्यूचर वैल्यू में जो मिलेगा एक बार में उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो। तो इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं, एक लेंदी प्रोसेस है, एक शॉर्टकट। शॉर्टकट में आप ना जीटी वर्ड का इस्तेमाल करेंगे कैलकुलेटर पे, यानी सर इसका अगर मैं फॉर्मूला लिखवाऊं, सर फॉर्मूला लिखवा दो, फॉर्मूला होगा हमारा P0, आज की वैल्यू आपको पता करना है, आज की कौन सी वैल्यू सर, हाँ, कहाँ गया सर, intrinsic value, आज की वैल्यू पता करना है intrinsic value. तो P0 is equal to आपका इंटरेस्ट, I for interest कह लो, I for income कह लो, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे PVAF से और प्लस हम कर देंगे जो हमारा रिडीमेबल वैल्यू है, रिडीमेबल वैल्यू, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे पीवीएफ से, यानी जिसको हम आरवी भी बोलेंगे, शॉर्ट फॉर्म में आरवी भी बोलेंगे। P0 क्या है सर, ये आज की वैल्यू, आज की वैल्यू। सर पीवीएएफ क्या है, present value, annuity factor. Annuity क्या है सर, ये किस्त है, ईएमआई है, एक तरीके से किस्त में इक्वल पैसा मिलता है। रिडीमेबल वैल्यू क्या है सर, जो हम बॉन्ड में पैसे लगाएंगे वो पैसे जो हमें कुछ सालों के बाद मिलेगा, अमाउंट जो हमें रिफंड होगा, अमाउंट रिफंड, आप अमाउंट प्रिंसिपल वाला मत लगा लीजिएगा, अमाउंट रिफंड ठीक है ना, अमाउंट रिफंड होगा। बहुत सारे बच्चे बाद में ना नोटिंग करते हैं पीडीएफ नोट से, तो कई बार कुछ वर्ड समझ में नहीं आता, तो मैं उन बच्चों को यही सजेस्ट करूंगा वीडियो रहता है साथ के साथ, आप थोड़ा सा वीडियो पढ़ लीजिए, क्योंकि कई बार मैं बोलता हूं और जब लिखता हूं तो थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, या फिर राइटिंग बेकार होने की वजह से समझ में नहीं आता, तो वीडियो में से जो बोला है वो लिख लिया करिएगा आप, ठीक है ना। अच्छा सर, यानी ये फॉर्मूला है इसका, जी हाँ, इसका फॉर्मूला बिल्कुल आपने सही समझा कि यही फॉर्मूला है जो कि हमें देखना है, और इसी फॉर्मूले के हिसाब से हमें फैसला लेना है कि बॉन्ड है। सर इसी के हिसाब से नहीं, अब सुनिए आप, अगर आपको डिसीजन लेना है फैसला, तो पॉइंट नंबर वन, हो सकता है आपका intrinsic value, वैल्यू मैंने इंटरेस्ट समझ लेंगे बच्चे इसको, हो सकता है intrinsic value यानी जिसको मैं पी जीरो या B zero, basically P zero मैं बोल रहा हूं, बी जीरो भी बोल देते हैं, बी जीरो, बी जीरो अगर ग्रेटर देन हुआ, ज्यादा हुआ मार्केट प्राइस से, यानी बॉन्ड की वैल्यू सौ रुपए या नब्बे रुपए होना चाहिए और मार्केट में ये सत्तर का मिल रहा है, बॉन्ड का वैल्यू होना चाहिए, इसका मतलब है सर ये वैल्यू होना चाहिए। तो आप मुझे जवाब दीजिए, बॉन्ड का वैल्यू होना चाहिए नब्बे रुपए, लेकिन मार्केट में मिल रहा है कितने का, सत्तर रुपए का। तो बताओ बॉन्ड खरीदोगे या नहीं खरीदोगे? मुझे हाँ या ना में जवाब दो, इस वाले सिचुएशन का आंसर दो कि बॉन्ड खरीदोगे या नहीं खरीदोगे, बॉन्ड खरीदोगे नहीं खरीदोगे, बताइए जल्दी जल्दी सर। सर पीवीएफ में प्रेजेंट वैल्यू कितने, आ, प्रेजेंट वैल्यू में फ्यूचर वैल्यू है, हम फ्यूचर वैल्यू पे नहीं के जा रहे अभी। बच्चों ने कहा यस सर, यस सर खरीदेंगे, तो यस खरीदेंगे, अरे ईयर लिख दिया मैंने, यस सर खरीदेंगे, क्योंकि बॉन्ड की वैल्यू होनी है हमारी नब्बे, मार्केट में सस्ता मिल रहा है तो हम खरीद लेंगे। लेकिन अगर हुआ हमारा point number two, point number two, point number two क्या है सर, अगर हम बात करें कि अगर हमारा intrinsic value, या फिर मैं इसको थोड़ा सा उल्टा कर देता हूं, मार्केट प्राइस ग्रेटर देन हो आपका intrinsic value से, intrinsic value से, यानी मार्केट में है नब्बे रुपए का और हमने intrinsic value बनाया तो इसका वैल्यू आया सर कितने का, इसका आया मान लेते हैं सत्तर रुपए, यानी सर प्राइस होना चाहिए सत्तर, बाजार में भाव चल रहा है नब्बे, तो क्या हम खरीदेंगे? तो जवाब सर नो सर, इसको रिजेक्ट कर देंगे। नो सर, हम इसको क्या करेंगे सर, रिजेक्ट कर देंगे। तो हमें फैसला कैसे लेना है, इस फॉर्मूले के मदद से जो प्राइस आएगा उस प्राइस को कंपैरिजन करेंगे कौन से वाले प्राइस से, मार्केट प्राइस से। अगर ये प्राइस हमारा ज्यादा है, मार्केट प्राइस कम है तो खरीद लेना, ये प्राइस कम है और मार्केट प्राइस ज्यादा है तो सॉरी, अगर हाँ ये प्राइस कम है और मार्केट प्राइस ज्यादा है तो आप क्या कर दोगे, रिजेक्ट कर दोगे। ठीक है, कई बार बराबर भी आ जाता है तो उसको भी हम देखेंगे। तो इस बेसिस पे हमें डिसीजन लेना है। तो सर जो मैंने एग्जाम्पल लिया है यहाँ पे, तो सर यहाँ पे मार्केट प्राइस 960 है, यानी उस फॉर्मूले की मदद से अगर हमें जो वैल्यू मिलेगा तब तक हम फैसला नहीं ले पाएंगे। बिल्कुल सही जवाब सर। यानी सर इंटरेस्ट बताओ सर, इंटरेस्ट, इंटरेस्ट हमेशा याद रखिएगा फेस वैल्यू पे होता है। फेस वैल्यू हजार है, उसके ऊपर अस्सी, इंटरेस्ट हो गया अस्सी। मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर करने जा रहा हूं। इंटरेस्ट हो गया अस्सी, इनटू में, इनटू में सर क्या करोगे, पीवीएफ करोगे, that is four point three five plus sir हजार रुपए हमारा रिटर्न मिलेगा, इनटू में PVAF zero point six two zero, sorry five six zero point five six four. तो अब कैलकुलेशन करना पड़ेगा सर, देखते हैं क्या हिसाब बनता है। चालीस इंटू में four point three five that is three four eight plus एक हजार इंटू में point five six four, five six four, यानी सर इसका प्राइस क्या होना चाहिए, इसका प्राइस क्या होना चाहिए, नौ सौ बारह रुपए इसका प्राइस होना चाहिए। ये गणित कहता है इसका प्राइस होना चाहिए नौ सौ बारह रुपए के बराबर, लेकिन मार्केट में मिल रहा है सर नौ सौ साठ रुपए का। इसका प्राइस होना चाहिए नौ सौ बारह, मार्केट में कितना मिल रहा है नौ सौ साठ। बताइए क्या should I buy this bond, क्या हमें इस बॉन्ड को बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बताइए क्या हमें इस बॉन्ड को बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सर वीडियो लैग हो रही है, दो मिनट दीजिए, वीडियो लैग हो रही है तो अभी ठीक करते हैं इसको, क्योंकि चलिए अब मेरे हिसाब से मैंने रिफ्रेश किया है तो सर लाइव क्लास नहीं चल रही। हाँ रिफ्रेश आपने बोला नहीं चल रही थी, मैंने रिफ्रेश कर दिया है। अभिषेक चौधरी का नो सर, तो जवाब है शायद ये कि सर ये बॉन्ड हमें बाय नहीं करना चाहिए। अब सर जरूरी थोड़ी है कि एग्जामिनर इतने सिंपल पूछ लेगा। एग्जामिनर अब जो ये इंटरेस्ट रेट है ना, ये इंटरेस्ट रेट आपको ईयरली दे सकता है, ये इंटरेस्ट रेट हाफ ईयरली दे सकता है और मंथली दे सकता है। तो जैसे जैसे क्वेश्चंस होगा वैसे वैसे हम देखेंगे, ठीक है। चलिए एक सवाल देख लेते हैं, एक सवाल देखते हैं आपकी किताब का।
फिर हम इसके ऊपर डिसीजन लेंगे। एक सवाल देखते हैं फिर डिसीजन लेंगे। क्वेश्चन क्या कहता है सर, हमारा हजार रुपए फेस वैल्यू बॉन्ड का कूपन रेट सिक्स परसेंट है, यानी फेस वैल्यू बॉन्ड का सर कितने हैं, एक हजार, और जो रेट है इसका इंटरेस्ट रेट कह लो, कूपन रेट कह लो सर छह परसेंट, इंटरेस्ट रेट कह लो, कूपन रेट कह लो सर छह परसेंट। इसके बाद आगे देखा जाए, कहता है कि हम तीन साल के बाद पैसे देंगे, यानी टाइम जो है आपके पैसे देने का, that is time है आपका थ्री ईयर। कितने पैसे देंगे कई बार ये भी बताता है, और ना बताए तो समझ लेना कि ये पैसे तो मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है ना। अब कहता है the required rate आपका ट्वेल्व परसेंट है, यानी required rate that is twelve percent है, ठीक है, ट्वेल्व परसेंट है required rate. What is the value of the bond if आप इंटरेस्ट एनुअली मिलेगा तो बताओ, इंटरेस्ट आपका सेमी एनुअली यानी half year yearly, interest quarterly तब बताओ। Should a positive investor buy bond if market में इसका ये रेट चल रहा हो। अच्छा सर, पहला केस सर हमारा जो बॉन्ड का पी जीरो होगा that is interest P V A F plus face value, जितना इसको फेस वैल्यू की जगह पे रिडीमेबल आरवी कर देता हूं, ठीक है, redeemable value into PVF. Okay sir, interest कितना होगा सर, आपका इंटरेस्ट होगा छह परसेंट एक हजार रुपए यानी साठ रुपए इंटू पीवीएफ। कैसे निकालोगे सर, पीवीएफ निकालते हैं, पीवीएफ हमेशा रिक्वायर्ड रेट से निकलेगा, रिक्वायर्ड रेट से निकलेगा तो कितने साल का सर, तीन साल का, तो टाइम थ्री ईयर है तो one divided by one point one two और तीन साल का, एक साल, दो साल, तीन साल, तो सर तीसरे साल का प्लस एक हजार, सर तीसरे साल का जो निकल के आया है जीरो पॉइंट सेवन डबल वन और इसका जीटी कर लें तो ये आ गया टू पॉइंट फोर जीरो। मैं राउंड फिगर कर रहा हूं इसको, तो अगर इससे मल्टीप्लाई मैं किससे कर दूं, सिक्सटी से कर दूं तो ये आ गया वन फोर्टी फोर, ठीक है, राउंड फिगर करके चल रहा हूं, और ये आ गया हमारा सात सौ ग्यारह। तो देखा जाए तो वन फोर्टी फोर इंटू में सात सौ ग्यारह, तो ये अरे वन फोर्टी फोर प्लस में सात सौ ग्यारह, तो ये आ गया आठ सौ पचपन, ये एग्जैक्ट आ गया। थोड़ा सा राउंड फिगर और घुमाते हैं तो मेरे हिसाब से ना ये प्राइस एग्जैक्ट मैच नहीं होगा, ये अप्रॉक्स आ रहा है, मैं सही बताऊं तो आठ सौ छप्पन आ रहा है, मैं इसको बारह कर देता हूं राउंड फिगर में तो हमारा आंसर हो जाएगा आठ सौ बारह आएगा लगभग लगभग। तो ये एग्जैक्ट देखा जाए तो आठ सौ छप्पन रुपए है। तो आप मुझे बताइए ईमानदारी से, हमारे बॉन्ड का प्राइस कितना होना चाहिए? आठ सौ छप्पन। और सर आपको बॉन्ड मार्केट में मिल कितना रहा है? आठ सौ पचपन। तो सर हमें आंसर पहला है कि investor should buy buy this bond. Case number one के हिसाब से तो इन्वेस्टर को बाय कर लेना चाहिए। अब ध्यान दीजिएगा केस नंबर टू, अब ध्यान दीजिएगा केस नंबर टू, यहां पे कहता है सर, यहां पे कहता है सेमी एनुअली। तो हमेशा याद रखिएगा जब हमारा हाफ ईयरली होता है ऐसे सिचुएशन में हमारा रेट जो होता है वो डिवाइड हो जाता है एंड जो टाइम होता है वो मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक है ना। चलिए सर ये बात भी समझ गए हम, रेट डिवाइड हो जाएगा, टाइम मल्टीप्लाई हो जाएगा। यानी सर यहाँ पे पी जीरो का जो फॉर्मूला होगा वो होगा इंटरेस्ट, और ये एक साल का होगा, इसको डिवाइड हाफ ईयरली है तो डिवाइड टू करेंगे, मल्टीप्लाई हम पी बी ए एफ, और जो हमारा टाइम फैक्टर होगा, टाइम हमारा क्या होगा सर, टाइम मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो जो हमारे पास तीन साल है वो छह साल हो जाएगा, रेट आधा हो जाएगा, रेट बारह परसेंट है तो वो कितना हो जाएगा सर, छह परसेंट हो जाएगा। कुछ ऐसे निकालेंगे इसको, ठीक है। प्लस प्लस हमारा रिडीमेबल वैल्यू, और फिर से इनटू में हम क्या करेंगे, रिडीमेबल वैल्यू के बाद हम पी वी एफ निकालेंगे और ये भी छः और छः परसेंट हो जाएगा। पहले ये वाला फॉर्मूला बच्चों को समझ में आना चाहिए कि क्यों कर रहे हैं सर। डिवाइड बाय दो क्यों लिया ये बताओ सर, डिवाइड बाय दो क्यों लिया जल्दी बताओ, क्योंकि इंटरेस्ट लेना है हमें और हाफ ईयरली है तो आधे साल का इंटरेस्ट लेंगे ना कि पूरे साल का। इंटरेस्ट भी कितना हो जाएगा हमारा, आधे साल का। यहाँ पे फॉर्मूले में अप्लाई करें तो 60 डिवाइडेड बाय टू, अब 6% लेंगे और 6 बार मल्टीप्लाई करेंगे, 1 divided by one point zero six, sorry 1 divided by one point zero six, एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे तो अभी लिख लेते हैं जो वैल्यू आएगा प्लस एक हजार, और यहाँ पे ले लेते हैं हम आ गया zero point seven zero four. इसको जीटी जब करेंगे तो 4.91 और जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 30 से तो ये आ जाएगा एक सौ सैंतालीस प्लस आपका आ जाएगा सात सात सौ चार, तो सात सौ चार प्लस एक सौ सैंतालीस। साहब आपके बॉन्ड का प्राइस निकल के आया आठ सौ इक्यावन, बॉन्ड का प्राइस निकल के आया आठ सौ इक्यावन, यानी इसका प्राइस आठ सौ इक्यावन होना चाहिए और मार्केट में कितने का मिल रहा है, यानी 851 होना चाहिए और मार्केट में कितने का मिल रहा है, 855 का मिल रहा है। तो मुझे जवाब दीजिए, क्या शुड बाय, हमें बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? मुझे जवाब दीजिए, क्या बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए? तो answer is no sir, no sir. आप इससे अच्छा मार्केट में जब आपको 855 का है और आपने देखा तो इसका आठ सौ इक्यावन कीमत ही है, तो सामान को मैं महँगा क्यों खरीदूं भाई? मैं ऐसे जगह पे ना शॉर्ट सेलिंग वगैरह हो जाता है, तो वो हम अभी बाद में देखेंगे क्या होता है। तो जवाब आ गया सर नो। चलिए सर थर्ड पॉइंट का आंसर सर, यहाँ पी जीरो क्या होगा सर? यहाँ पे होगा इंटरेस्ट I divided by, अब कहता है क्वार्टरली, तो दो से डिवाइड किया था तो क्वार्टरली में कितने से डिवाइड करेंगे, चार से, और इनटू में पी वी ए एफ। अब बताओ टाइम कितना हो जाएगा? टाइम हो जाएगा सर मल्टीप्लाई, तो तीन चौके बारह हो जाएगा, परसेंटेज हो जाएगा डिवाइड, तो बारह को चार से डिवाइड करेंगे तो कितने परसेंट हो जाएगा, तीन परसेंट हो जाएगा, प्लस में आपका रिडीमेबल वैल्यू इनटू में पी वी एफ, वो भी हमारा हो जाएगा बारह और तीन परसेंट हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए सर यहाँ पे भी अप्लाई करके जल्दी जल्दी झटपट से आंसर दे देते हैं। तो साठ डिवाइडेड बाई चार, अब निकाल लेते हैं तीन परसेंट बारह, तो one divided by one point zero three, एक साल, दो साल, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तो ये आ गया। इसके अंदर हम यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे, यहाँ लिख लेते हैं हजार, और यहाँ पे क्या आएगा सर, यहाँ पे आ जाएगा zero point seven zero one, ठीक है। जितना ज्यादा दूरी बढ़ाओगे उतना वो रहेगा। इसका जीटी कर देते हैं, ओ माय गॉड 9.95, तो इनटू में 15, ये आ गया 149 प्लस 701 प्लस 701, तो ये आ गया 850 है सर। इसका मतलब हमारे बॉन्ड की कीमत होनी चाहिए 850 और मार्केट में मिल रहा है 855 में, तो हम बेवकूफ थोड़ी हैं, हम नहीं लेंगे, नो जी नो लेंगे। तो तीनों क्वेश्चंस के हमने इसके आंसर दे दिए हैं। क्या इस क्वेश्चंस में किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए फटाफट। किसी बच्चे को नीचे विजुअल नहीं हो रहा तो कर देते हैं अरेंज। इस क्वेश्चन में किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए। इस क्वेश्चन में किसी स्टूडेंट को डाउट है तो बताइए।
वंशिका का no doubt clear clear clear, Yash का क्लियर, अभिषेक समझ गया सर, समझ गया, नो डाउट। सर इसमें टाइम कहाँ है? सर इसमें टाइम कहाँ है? टाइम दे रखा है सर, टाइम दे रखा है, ये दे रखा है सर। अरे टाइम कहाँ है सर, टाइम बताओ, टाइम, हमें विश्वास नहीं हो रहा। तो ये तीन साल जो है ये टाइम है, मैंने इसलिए पहले लिख दिया था ये टाइम है थ्री ईयर, ठीक है, ये टाइम है थ्री ईयर। तो नॉर्मल में तो नहीं करा, जब हाफ ईयरली करा तो हमें टाइम को मल्टीप्लाई करना है, तो हाफ ईयरली में दो से मल्टीप्लाई कर देंगे और क्वार्टरली में चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, मंथली में बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। ट्वेल्व थ्री कैसे है, मल्टीप्लाई करके देखा, ट्वेल्व थ्री कैसे है सर? देखो आप समझो बात को सर, देखो मैंने कहा था डिवाइड कर देना, तो तीन साल दे रखा है, सॉरी हम रेट को क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो रेट क्या दे रखा था बारह। अब डिवाइड किससे करना पड़ेगा, क्योंकि क्वार्टरली है तो क्वार्टर में चार से डिवाइड करना होगा। टाइम कितना दे रखा है तीन, तो क्वार्टरली में हमारा कितना होता है तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, किससे करेंगे सर, चार से करेंगे, तो ये हो गया हमारा बारह बार, ये समय हो गया बारह और ये हो गया तीन, यानी उल्टा हो गया एक तरीके से देखा जाए। ये पीवीएफ वाला बता दो सर, पीवीएएफ वाला एक बार बता दो। देखो पीवीएएफ कैसे निकालते हैं, अगर आपको ये दिक्कत है तो पहले वो समझ लीजिए। मैं आपसे जानना चाहता हूं पंद्रह परसेंट का, पंद्रह परसेंट का चार सालों का आप बताइए मुझे पीवीएएफ। तो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले वन डिवाइडेड बाय वन प्लस में जीरो पॉइंट वन फाइव, पंद्रह यही होता है, कैलकुलेटर पे ये करना है, one divided by one point zero five, नहीं sorry one divided by one point one five. अब इन डिवाइड नहीं दबाना, इक्वल एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, चार बार हो गया। उसके बाद आपके कैलकुलेटर में अगर जीटी का बटन है, ठीक नहीं है तो सबको जोड़ना पड़ेगा, जीटी दबाया तो ये आ गया हमारा टू पॉइंट एट फाइव। और हर नॉर्मल कैलकुलेटर में होता है, लेकिन कई बार बहुत सारे कैलकुलेटर में नहीं भी होता। और पीवीएफ में क्या डिफरेंस है, पीवीएफ तो जीटी दबाने के बाद आएगा, और अगर चार सालों का पीवीएफ निकालूं तो वन डिवाइडेड बाय one point one five, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, जो सामने दिख रहा है विदाउट कुछ करे हुए वो पीवीएफ है, यानी आपका आ गया जीरो पॉइंट फाइव सेवन वन। बताइए कोई डाउट?
एक क्वेश्चन और देखें, बस एक पहला कॉन्सेप्ट खत्म। मैंने बोला काफी छोटा टॉपिक है, इससे रिलेटेड ना आप दस क्वेश्चंस कर सकते हो। मैं एक पार्ट इसमें करूंगा, एक पार्ट होमवर्क के लिए छोड़ूंगा। कहता है कि आप मान लीजिए इलिस्ट्रेशन नंबर 4.1 में एनुअल कंपाउंडिंग जो वैल्यू आया था उसी को बेस मान लो। तो एनुअल कंपाउंडिंग में जो वैल्यू आया था उसको बेस माने, तो एनुअल कंपाउंडिंग में वैल्यू वैल्यू ये आया था आठ सौ छप्पन, इसको बेस मान लो। यानी सर ये कहना चाहता है कि हमें मार्केट प्राइस मानना है बेस, उसमें ऐसा करो मार्केट प्राइस आठ सौ छप्पन मान लो, ये कहना चाह रहा है ये। और कह रहा है कि आप मुझे आंसर बताओ अगर चौदह परसेंट रिक्वायर्ड रेट हो तो क्या होगा और दस परसेंट रिक्वायर्ड रेट क्या हो तो क्या होगा। कोई बात नहीं सर, सिंपल सी बात है सर, हम क्या निकालेंगे आई इंटू में पी वी एफ और सब कुछ पिछला ही रखना है हमें, और प्लस में आपका रिडीमेबल वैल्यू तीन साल जो पहले था वही रखना है, इंटरेस्ट साठ रुपए अस्सी रुपए जो आ रहा था वही रखना है हमें, अस्सी नहीं आ रहा था सॉरी साठ रुपए आना था वही रखना है। यहाँ पे आ जाएगा पी वी एफ, बस रेट चेंज कर दिया तो हमें साठ रुपए ले लिया और पी वी एफ निकाल लेते हैं, इसको यहाँ लिख लेंगे और प्लस रिडीमेबल वही हजार रहेगा और पी वी ए एफ भी निकाल लेते हैं। पहले हम कर रहे हैं ये किसके ऊपर सर, पहला पॉइंट है चौदह परसेंट पे, तो मैं चौदह परसेंट पे करके दिखा रहा हूँ। तो चौदह one divided by one point one four और कितनी बार सर, तीन बार, एक दो तीन, तो ये आ गया जीरो पॉइंट सिक्स सेवन फोर, ठीक है। और इसका जीटी कर देंगे तो ये आ जाएगा two point three two one whatever into sixty, तो ये आ गया वन थर्टी नाइन पॉइंट हटा रहा हूं मैं, और ये six seventy four, six seventy four plus में वन थर्टी नाइन, तो ये आ गया आठ सौ तेरह। तो है सर हमारे बॉन्ड का प्राइस आठ सौ तेरह होना चाहिए, जी हाँ हमारे बॉन्ड का प्राइस एट वन थ्री होना चाहिए, जबकि आपके पास मार्केट में आठ सौ छप्पन का है और होना ये चाहिए नहीं खरीदेंगे बॉन्ड, बेकार बॉन्ड है, हम आठ सौ छप्पन रुपए लगा देंगे लेकिन उसकी वैल्यू तो आठ सौ तेरह ही मिल पाएगी हमें, तो हम इस बॉन्ड को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। सेम पार्ट आपको करना है सर किससे, बारह परसेंट से, सेम पार्ट सॉरी बारह नहीं दस परसेंट से, सेम पार्ट आपको दस परसेंट से करके दिखाना है। क्या हो जाएगा दस परसेंट वाला? इसका आंसर मैं लिख देता हूं, किताब में आंसर गिवन है, आ, थोड़ा बहुत फर्क आ सकता है, नौ सौ रुपए दस परसेंट वाले का आंसर आ रहा है नौ सौ रुपए, आठ सौ निन्यानवे भी हो सकता है, थोड़ा बहुत फर्क आ जाएगा। सर लैग हो रहा है बार बार, वीडियो ब्लैक हो गई इस एप्लीकेशन से, शायद मोबाइल का डेटा तो नहीं खत्म हो गया।
मुझे एक बात बता दीजिए, क्या पिछला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट को क्लियर था? लास्ट क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट को क्लियर था क्या, बताइए मुझे। अभी क्लियर दिख रहा है, सारी चीजें हो रही है, तो फिर मैं दोबारा ये क्वेश्चन करूंगा। अभी सब कुछ दिख रहा है ना? तो देखो क्वेश्चन क्या कहता है, आप ध्यान से देखिएगा, मैं समझा देता हूं। क्वेश्चन कहता है कि आप 4.1 इलस्ट्रेशन को बेस लो, यानी आपका फेस वैल्यू लो वही जो 4.1 में था 1000, आप इंटरेस्ट रेट लो वही जो 4.1 में 6% था, टाइम वही लो जो 4.1 में था 3 ईयर, लेकिन आपको जो मार्केट वैल्यू लेना है in case of annual compounded what would be the value of the bond if, वहां पे जो कंपाउंडिंग पहले साल का वैल्यू आया था जो आपने निकाला था दैट इज 856, उसको आपको मार्केट वैल्यू मान लेना है। अब रेट की बात कर रहे हैं, रिक्वायर्ड रेट बोल रहा है बदल दो, या तो 14% करके बताओ और एक 10। तो सर मैंने सब कुछ वही लिया, इंटरेस्ट 60 आ गया क्योंकि 6% था तो 60 आ गया। अब मैंने क्या करा सर, पीवीएफ जो है वो 3 ईयर का और कितने परसेंट लिया मैंने सर, ये लिया मैंने 14%, ठीक है, 3 ईयर का 14%, तो कंपाउंड पीवीएफ ये आ गया, पीवीए है यहाँ पे, पीवीए है और पीवीएफ यहाँ आ गया, इन दोनों को ऐड किया तो 813 आया। तो यानी मेरे बॉन्ड का वैल्यू होना चाहिए 813 और मार्केट में बिक रहा है सर एक तरीके से देखा जाए 856 का, पिछले वाले को बेस मानना है, 856 का मिल रहा है, तो शुड रिजेक्टेड, इसको हमने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। फिर कहता है क्वेश्चन आपको सेम आप एक बार 10% पे करके दिखाइए, तो 10% पे मैंने आपको होमवर्क करने को दिया है, यहाँ पे वैल्यू जो आ रहा है वो 900 आंसर में आएगा और वैल्यू हमारा 856, तो हमें इसे बाय कर लेना होगा, लेकिन 900 तो आपको निकालने आना चाहिए। अब बताइए मुझे फटाफट, मैंने दोबारा बताया है आपको, क्या क्लियर है ये बातें? क्या ये सारी बातें क्लियर है बिल्कुल?
अब मैं थोड़ा कंफ्यूज हूँ कौन से क्लियर की बात कर रहे हैं, आपको डिस्प्ले क्लियर है या क्वेश्चन क्लियर है। चलिए आपको कुछ क्वेश्चंस होमवर्क में भी दिए जाएंगे, दस तक क्वेश्चंस आप कर पाओगे इससे रिलेटेड। मैं आपको दिखाता जाता हूं, ये होमवर्क में देता जाता हूं। इसके अंदर आपको बारह परसेंट, चौदह परसेंट और सोलह परसेंट पे करना है। फेस वैल्यू दे रखा है एक हजार, ठीक है। इंटरेस्ट रेट है चौदह परसेंट, रिडीमेबल दस साल, टाइम मिल गया आपको कितना दस साल। कहता है कि इंटरेस्ट पेबल एनुअली वाला है ये, तो find out the intrinsic value of bond required rate. आपको सिर्फ intrinsic value बताना है, ये बिल्कुल भी नहीं बताना आपको खरीदना चाहिए नहीं। तो तीन पार्ट हो गए, तो ये सारे होमवर्क होंगे। पहले पार्ट का मैं आंसर लिख देता हूँ, क्या होगा सर पहले पार्ट का आंसर, थर्ड का ग्यारह तेरह, दूसरे पार्ट का आंसर क्या आएगा जब आप करेंगे सॉल्व तो एक हजार और तीसरे का नौ सौ तीन, एक हजार और तीसरे का आएगा नौ सौ तीन। सर ये है हमारा बड़ा बड़ा होमवर्क में, ठीक है सर। चौथा क्वेश्चन भी आपका होमवर्क में रहेगा, ये क्वेश्चंस भी आपका होमवर्क में रहेगा। इसके सभी के आंसर्स आपको कल मिल जाएंगे वीडियो फॉर्मेट में, मैं रिकॉर्डिंग करके डालूंगा इसको। पहले बता रहा हूँ, कहीं कोई लाइव की क्लास में बैठे रहोगे फिर आपका टाइम वेस्ट होगा। ये भी होमवर्क में पांच भी बीस क्वेश्चन है। देखो अगर मैं बोलूंगा सर ऐसे होमवर्क दे रहे हो, पहले समझाओ एक बार पढ़ना, वही सारी चीजें गिवन है घुमा फिरा करके। इसको मैं कल सवेरे रिकॉर्ड करूंगा। ये भी आपका होमवर्क में, ये भी होमवर्क में, ये भी होमवर्क में। चलो इतने बहुत हैं होमवर्क में, पढ़ दें एक बार। हजार रुपए का है, बारह परसेंट कूपन रेट है, रिडीमेबल पार पे होगा, calculate value of required rate of return, required rate of return निकालना है। अगर ये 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 हो इतने सारे ईच केस में, फॉलोइंग केस में बॉन्ड का अगर टाइम हो फाइव ईयर तो क्या करेंगे, अगर एंड ट्वेंटी ईयर हो तो बॉन्ड is perpetual, perpetual मतलब हर साल मिलता है। तो एक बार ट्राई करिएगा, नहीं तो मैं तो वीडियो डालूंगा ही। देखो आठ को इंटरनल है तो not possible, या मैं देखता हूँ कितना बड़ा है आपका टेन चैप्टर जो था हमारा, नहीं टेन में तो दो तीन घंटे का था वो, तो वो पॉसिबल नहीं होगा, फिर जल्दबाजी में खराब हो जाएगा वो। मैं कोशिश करूंगा पहले, इसके बाद फिर वही करा दूं मैं, और जो एक एक घंटे का है वो मैं रिकॉर्डेड करके डाल दूं। ये है सारा का सारा हमारा एनएवी निकालना है ना, इसमें करा देंगे, देखते हैं, कोशिश करते हैं।
सर कितनी क्लास में खत्म हो जाएगा ये चैप्टर? ये क्लास चैप्टर मान के चलो दो से ढाई क्लास में खत्म हो जाएगा और मेरी कोशिश रहेगी कि मैं अगली क्लास में खत्म कर दूं। टोटल बीस सवाल है इसमें और ये मेरी कोशिश रहेगी अगली क्लास में खत्म करने की, ठीक है।